दहरादुन में रिलाइंस ज्वैलरी लूट के मामले में पुलिस ने आठवे आरूपी को गिरफतार कर लिया है। इस आरूपी ने पुलिस को चक्मा दे कर पुलिस पर फाइरिंग भी की। STF और दहरादुन पुलिस के सहीवत प्रयास से रिलाइंस ज्वैलरी लूट मामले में आठवे आरूपी को गिरफतार किया है। विक्रम कुश्वा नाम गई आरूपी लूट की घटना के दौरान शोरूम के बाहर पिस्तल के साथ गाड़ी में मौचूद था। पुलिस ने पुलिस आरूपी से पूस्ताच की तो पता चला कि उसके पास मौजूद पिस्तल को उसने प्रेम नगर के जंगल में छुपाया है। हतियार को बरामत करने के लिए जब पुलिस आरूपी के साथ जंगल में पहुची तो छुपाई गई लोड़ेट पिस्तल को ज्ञाड़ उसे निकाल कर आरूपी ने पुलिस पर फाइरिंग कर दी बदल में पुलिस ने भी सेल्फ डिफेंस में आरूपी पर फायर कर उसके पैर में गोली मारी। फिलाल आरूपी का एलाज प्रेम नगर के अस्पताल में किया चारा है। धेरादोन SSP अजे सिंग के अनुसार आर प्रिदेश पर संयुक टीम बना दी के थी स्टीएफ और धेरादून पुलिस की जिसमें टेक्निकल टीमें अलग काम कर रही थी और जो हमारी ऑपरेशनल टीमें थी वो लगातार इसमें लगी थी इसमें साथ लोग को तो पूर में गिरफतार किया गया था जिसमें का दस जाते हैं तो बाहर सपोर्ड बेस वेपन के साथ काड़ी के साथ मौजूथ था कि अगर अंदर कोई विरोध होता है या कहीं को ऐसी बात होती है तो उनको पचा के निकालना या फायर करना या इंजड करना और इसके बाद उनको गाडियों से ले जाना चुकि यहां पर कोई विरोध नहीं हुआ था प्राता का समय था इसलिए इनके द्वारा अलगलग मुटसाइगी से निकल गए बदमाज जो डगेती करने आय तो साथी साथ विक्रम कुश्वाज इसके अरेस्ट हुई है वो कार से निकल गया था उसने एक वेपन जो लोड़ेट रखा कोटवाली में इसको रातरी में पुश्वाज के लिलाएगा जिसने स्यूप टीम स्टीएफ की और दिरादून पुलिस की टीम ने विस्तित पुश्वाज करी विस्तित पुश्वाज के बाद अव्युक दोरा बताया गया कि जो गाड़ी जहां पसने छोड़ी थी उसके पास के जंगलों में इसने अपने जो वेपन था 7.62 आटोमेटिक पिस्टल है उसको छुपा दिया है इसके बाद और जो कपड़े आधी की बाद बताया थी चेंज किया गया थे उसके तुन सांक्षियों को कलेट करने के लिए टीम देर रातरी जो है छे सबसी टीम बनी इ लेकिन अभी उस इतने शातिर है कि उसके दोरह उसे पता दा कि उसने लोड़ेड वेपन चुपा रखा है तो उसने पहले अलग-अलग इस्थान देखा है और टॉर्च की रोशनी में जब उस्थानों को सच करा गया जाडियों को उसने पास की जाड़ी में ही उस वेपन क प्रक्रिया उसको फॉलो करके उसका रिमांड लिया जाएगा आप देख रहे हैं दखल न्यूज